नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Dhoop Aratrik में। वैसे हमने एक कार्तिक पूर्णिमा पूर्णिमा के बारे में और देव दीपावली के बारे में तो वीडियो दिया है आप लोगों को, पर यहाँ पर मुझे लगा कि जो वो Vrindavan में यानी कि वैष्णव समुदाय के जो मत होते हैं, स्मार्त मत से भी जो लोग जो इस दिन कार्तिक पूर्णिमा को मनाते हैं, तो बहुत सारी जगह पर जो है भगवान विष्णु की पूजा तो होती ही है, उसके साथ साथ राधा कृष्ण की भी पूजा होती है या फिर उनके जो बाल स्वरूप है उनकी भी पूजा होती है। क्योंकि Vrindavan और मथुरा में इस दिन को जो है खासकर रास उत्सव के नाम से मनाया जाता है और ये ज़्यादातर Vrindavan में ही फेमस है, क्योंकि ये मथुरा में जैसे जन्माष्टमी महोत्सव मनाया जाता है उसी तरीके से Vrindavan में रास महोत्सव बहुत ही ज़्यादा मशहूर है। बहुत सारी जगह से लोग इस Rass Purnima के दौरान जो है ये भगवान श्री हरि के दर्शन करने आते हैं। वहाँ पर बांके बिहारी मंदिर में आरती होती है और उसके साथ साथ राधा रमन और दूसरे जो भी सारे मंदिर हैं वहाँ पर भी काफ़ी अच्छे सजाए जाते हैं और उसके साथ साथ बहुत सारी सुंदर सुंदर तरीके से जो है आरती के साथ जो है भगवान की आरती गायन भी की जाती है। तो आरती अगर आप अपने घर पे अपने नंदलाला की करते हैं, यानी कि आपके घर पे अगर बाल गोपाल हैं तो आपको जो है ये उस उनके लिए तो भोग बनाना ही है और उसके साथ साथ जो है आप अगर धूप यानी कि धूप नैवेद्य और धूप प्रसाद के बारे में भी मैंने जो आपसे कहा है कि धूप जो है एक औषधि है, तो उसे भी आप जो है ये भगवान को उसे अग्राहित करने के लिए कि उसके ये जो गंध है वो भगवान भोजन की तरह जो है ग्रहण कर रहे हैं, इस तरीके से जो है आपको धूप प्रसाद भगवान को आप चढ़ा सकते हैं। दक्षिण भारत में इसे धूप प्रसादम भी कहते हैं, बहुत सारी जगह पर धूप नैवेद्य कहा जाता है, बहुत सारी जगह पर धूप सेवा के माध्यम से भी जो है भगवान को इसे समर्पित किया जाता है। और इसके साथ साथ हर जगह पर हर मत के अनुसार अलग अलग, जैसे कि जो लोग Vaisnav mat से पूजा करते तो वो, वो तुलसी के ए पत्ते के साथ जो है शरबत देते हैं इसके साथ, और जो लोग शाक्त मत से पूजा करते हैं तो वो गुड़ के भी शरबत देते हैं, या फिर जो डाब यानी कि कच्चे जो नारियल होते हैं ना वो भी जो है देवी को चढ़ाते हैं। तो इस तरीके से धूप सेवा के साथ अलग-अलग तरीके से तो लोग इस्तेमाल करते ही हैं नैवेद्य द्रव्यों की, पर धूप अपने आप में ही एक नैवेद्य है, क्योंकि धूप हम निवेदन कर रहे हैं तो उन्हें गंध लेने के लिए भगवान को, तो एक तरीके से ये भगवान के लिए एक औषधि हबीबी हो गया। तो इस तरीके से भी जो है ये धूप समर्पण और धूप निवेदन के माध्यम से हम धूप नैवेद्य तो दे रहे हैं, पर आप बाल गोपाल को अगर अलग से भी कुछ चढ़ाना चाहते हैं तो वो क्या चढ़ाएंगे इस दिन, या फिर आप कृष्ण जी को भी अगर इस दिन भोग लगाना चाहते हैं तो आप क्या चढ़ाएंगे। दोस्तों, क्योंकि मैं यहाँ पर धूप पूजा के विषय में बात करता हूँ तो मैं ज़्यादातर भोग और प्रसाद के बारे में अलग से कुछ नहीं कहता हूँ, क्योंकि भोग चढ़ाना जो है ना, यानी कि पका हुआ, चाहे वो अन्न हो, चाहे वो खीर हो, चाहे वो पूड़ी हो, चाहे वो सब्ज़ी हो, वो हर प्रदेश की और हर घर के अपने अपने नियम होते हैं। मैं अगर आपको कह दूँ कि आप हमारे यहाँ की, मेरा मतलब है कि मैं जहाँ पर रहता हूँ वहाँ के हिसाब से आप भोग चढ़ाइए, तो आप शायद वो इंतज़ाम ना कर पाए। आपके प्रदेश में या फिर आपके घर में भी, क्योंकि प्रदेशों में भी जो है तो होता है क्या कि घर घर में अलग अलग नियम होता है, तो आपके घर पे शायद अलग तरीके से किसी प्रकार के नियम है, तो आप जिस भी तरीके से भोग लगा पाते हैं आप उसी से लगाइए। जैसे कि अगर आप नारियल के लड्डू से केवल भोग लगा पाते हैं तो आप उसी से लगाइए। आप बेसन के लड्डू अगर भगवान को चढ़ा पाते हैं तो आप वही चढ़ाइए। आप सूजी के हलवा अगर केवल चढ़ा पाते हैं तो वही चढ़ाइए। आप हलवा पूड़ी या फिर जो खीर पूड़ी अगर केवल चढ़ा पाते तो वही चढ़ाइए। आप जो है सात तरीके के पकवान यानी कि सब्जी वगैरह ये सब कुछ अगर आप बनाकर जो है भगवान को पूड़ी के साथ भोग लगाना चाहते हैं तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो भोग प्रसाद की अपनी अपनी प्रथा होती है, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि इसी प्रकार के भोग जो है आपको चढ़ाना है। जैसे कि मथुरा और Vrindavan की तरफ जो है ज़्यादातर भगवान को माखन मिश्री के भोग लगाए जाते हैं। बहुत ही साधारण तरीके से और बहुत ही सरल तरीके से भी जब पूजा करते लोग तो वहाँ पर सोचते कि माखन मिश्री हमने चढ़ा दिए तो ये बहुत बड़ी बात है। और अगर आप बंगाल की तरफ आते तो वहाँ पर मैंने देखा है कि लोग बतासे यानी कि गुड़ के जो बतासे होते उसका भोग लगा देते। कुछ जगह पर जो है एक गुड़ से खील बनाकर उसके साथ साथ जिसे मुर्की कहा जाता है उसके साथ साथ जो है एक गुड़ के नारियल के लड्डू बनाकर और बतासे जो है भोग में चढ़ाई दी जाती है। तो हर प्रदेश के हर जगह के जो है ना अलग अलग नियम होते हैं, अलग अलग तरीके होते हैं। तो भोग आप अपने हिसाब से ही चढ़ाएं, कोई समस्या नहीं है। पर मैं यहाँ पर आपको कहूँगा कि अगर आप कोई विशेष भोग इस दिन चढ़ाना चाहते तो आप जो है मूंग दाल की हलवा या फिर मूंग दाल की जो मोहन थाल या फिर मोहन भोग है वो करके अगर आप श्री कृष्ण को चढ़ाते हैं इस दिन तो ये बहुत ही अच्छा होता है। वैसे इसके लिए बहुत सारे इंतज़ाम भी नहीं करना होता है। अगर आप मूंग दाल जो है पीस कर लाते हैं बाहर से, यानी कि उसका जो है ए, अच्छे तरीके से ए, वो पाउडर भी मिल जाता है आजकल, तो वो भी अगर आप लेकर आते हैं तो आप घर पे घी में उसे बना सकते हो। उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। उसे आप जो है चीनी से अगर बनाएंगे या फिर जो है मिश्री से बनाएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। और अगर आप थोड़ा गुड़ से भी बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बना सकते हैं, पर मिश्री और चीनी से जो है ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और उसमें आपको बहुत सारे ड्राई फ्रूट डालने हैं तरह तरह के। बहुत सारी जगह पर दूध से भी बनाए जाते हैं, तो अगर आप दूध से बनाकर जो है अपने गोपाल जी को या फिर कृष्ण जी को भोग में चढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि आप कृष्ण जी के लिए भोग चढ़ा रहे हैं तो बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि उसमें दूध का होना ज़रूरी है, तो अगर आप ऐसा भी चाहते हैं तो आप उसके साथ भी चढ़ा सकते हैं। और अगर आप जो है केवल जो है एक दाल के हलवा बनाने में कई लोगों को जो है समस्या होता है, तो वो क्या कर सकते हैं एक कि वो दाल यानी कि मूंग के दाल के जो पाउडर है उसे सूजी के साथ मिलाकर जो है ये मोहन थाल या फिर मोहन भोग बनाकर भगवान को चढ़ा सकते हैं। ये मोहन भोग और मोहन थाल इस नाम में ही जो है ना मोहन का उल्लेख है कि ये श्री कृष्ण की भोग के लिए ही बनाया हुआ है, तो इसलिए इसे बनाइए। अगर आपके लिए संभव होता है तो इसके भोग आप जो है Rass Purnima के दिन जो है यानी कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप अपने राधा कृष्ण को या फिर गोपाल जी को या लक्ष्मी नारायण जी को भी दे सकते हैं। पर अगर आपके पास इतने सारे संसाधन नहीं है, यानी कि आप बाहर रहते हैं या फिर आप अगर फ्लैट में रहते तो भी अकेले रहते हैं, आपके पास जो है अलग से किचन नहीं है या फिर बर्तन वगैरह नहीं है, तो कोई बात नहीं दोस्तों, आप जो है ना भगवान की धूप सेवा ही कर लीजिए, उन्हें तुलसी पत्र चढ़ा दीजिए, उन्हें मिश्री के शरबत ही चढ़ा दीजिए, तो उससे ही भगवान जो है बहुत प्रसन्न हो जाएंगे, आपके जो भोग है ना वो ग्रहण कर लेंगे। वैसे मैं प्रसाद के जो पांच तरीके होते उस बारे में आपको एक अलग वीडियो करके बताऊंगा एक दिन कि प्रसाद में और नैवेद्य या फिर भोग में जो है किस तरीके के अलग-अलग पांच पदार्थ आप चढ़ा सकते हैं, यानी कि पांच तरह के जो है ये नैवेद्य और भोग होता है, तो वो मैं किसी अलग वीडियो में आपको बताऊंगा। पर आप Rass Purnima पर अगर जो है ये भगवान की ये भोग पूजन करना चाहते हैं यानी कि भोग आरती करना चाहते हैं तो इस तरीके की मोहन थाल या फिर अपने प्रदेश के हिसाब से जो है भोग बनाइए और उसके बाद उन्हें तुलसी डालकर निवेदन करें। उसके बाद जो है शंख जल से छ-, शंख जल का छिड़काव करें, उसका जलपूर्ण जो शंख होता है आरती के उसके जल लेकर वो छिड़काव करे उसके ऊपर, यानी कि वो निवेदन होता है। और उसके बाद जो है आप आरती ज़रूर करें। आप अगर पंच निराजन कर पाते तो बहुत अच्छा है, पर अगर नहीं कर पाते तो केवल धूप दीप से ही जो है आरती ज़रूर करें। धुनची धूप और पंच प्रदीप का इस्तेमाल आपको इसमें ज़रूर करना है भोग आरती में। तो इस तरीके से आप जो है Rass Purnima कर आप अपने जो है भगवान को जो है भोग चढ़ा सकते हैं। यहाँ पर एक बात मैं और कह दूँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल होगा शायद कि ये अगर, अ, श्री हरि विष्णु के एक कोई अवतार हम पूजा नहीं करते, यानी कि राम जी की, कृष्ण जी की या फिर विष्णु जी की पूजा अगर हम नहीं करते, हम शिव जी की पूजा करते, माँ की पूजा करते, तो क्या हम नहीं चढ़ा सकते इस तरीके की भोग? बिल्कुल नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप ये सारे भोग या फिर मोहन थाल भी जो है आप बनाकर शिव जी को भी चढ़ा सकते हैं, आप माता रानी को भी चढ़ा सकते हैं, आप श्री राम जी, अ, को भी चढ़ा सकते हैं, आप गणपति बप्पा को भी चढ़ा सकते हैं, आप अगर हनुमान जी की पूजा करते हैं तो उन्हें भी चढ़ा सकते हैं। किसी को भी आप अगर पूजा करते हैं उसे चढ़ा सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है दोस्तों। तो इसके लिए दोस्तों आपको सबसे बड़ी बात जो है आपको मन में निष्ठा और भक्ति चाहिए। तो इस तरीके से आप जो है कार्तिक यानी कि Rass Purnima पर अपने भगवान को भोग लगाइए और भोग आरती ज़रूर करें। भोग आरती इसे जो होता है ना, ये तृप्ति मिलता है कि भगवान ने आपका भोग जो है स्वीकार किया। तो इस तरीके से भोग और आरती करें और मुझे कमेंट्स के ज़रिए बताएं कि आप अगर भोग आरती अपने घर पर करते हैं तो।
दोस्तों इस वीडियो को अगर आप लोगों को अच्छा लगा है यानी कि इस वीडियो में दिए गए जानकारी, तो आप इसे थोड़ा लाइक और शेयर भी कर दीजिए। और उसके साथ साथ अगर हमारे चैनल को अच्छा महसूस कर रही यानी कि यहाँ पर जो कुछ जानकारी दिए जा रहे हैं वो आपको अच्छा लग रहा है, तो हमारे चैनल को भी अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब करें दोस्तों। और दोस्तों मिलेंगे आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।